हेलो स्ट्रेंट्स आज हम एक बहुत इंट्रेसिंग टॉपिक पर डिस्कॉशन करेंगे जो की हमारी हिस्ट्री से रिलेटेड है और हमारे कह सकते हैं कि इस टॉपिक ने हमारे देश की जो फीडम स्ट्रगल था उसको काफी उचायों पहुंचा दिया मतलब भी लोगों को मोटिवेट किया कि वो बिटिश जो रूल है उसे किस तरीके से जल्द से जल्द छटकारा पाएं तो फ्रेंट्स आप सही देख रहे हो हमने यहां पे लिखा है जलिया वाला बाग मैस्केर मतलब भी जलिया वाला बाग हत्याकांड आपको पता है इसके बारे में आप अच्छी तरीके से जानते हो अपने कई बार सुना देखा पढ़ा होगा टीवी सीरियोस में बुक्स में जलिया वाले बाग हत्याकांड के बारे में लेकिर आज हम यह डिसकुशन करने जा रहे हैं कि आखिर ऐसी क्या नौबत आए कि जलिया वाले बाग में इतने सारे लोगों की हत्या कर दी गई हमें यह तो पता है कि जलिया वाले बाग में लोगों की हत्या कर दी गई उनको गोली से भुन दिया गया लेकिन आखिर ऐसी क्या वज़य थी कि इनकी हत्या करनी पड़ी इतनी निर्शंस तरीके से इतने बेरहमी से भारती लोगों क तो आकिर इसके पीछ जो वजह थी उसके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं। इससे पहले जलिया वाला बाग हत्यकांट प्यान से पहले मैं आपको थोड़ी चीज की पहले की बात बता देता हूँ कि आखिर ये जलिया वाले बाग में जो मेटिंग थी वो और्गनाइस की होई थी फ्रेंट्स नाइटी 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 क्या था एक एसा कानून था जिसको जिसमें किसी भी भारतिय को संदिय के आधार पर शक्की आधार पर ग्रिफताल कर लिया जाता था और बिना मकदमा चलाए उसको सीधा जेल में डाल दिया जाता था इसके बारे मैं मैं आप डिटेल वीडियो रॉलट एक्ट की बना चुका हूँ आप चैनल पे चेक कर सकते हो तो हमारे सामने बाता ही रॉलट एक्ट तो रॉलट एक्ट जिसको की भारतिय त्यहास में काला कानून भी कहा गया है उसके विरोध में सभी भारतिय लोगों ने रॉलट एक्ट का विरोध किया वो नहीं चाहते थे कि रॉलट एक्ट भारत में लाग हुओ क्योंकि अंग्रेजिस एक का गलत फायदा उठा रहे थे वो बिना बात के भारतियों को पकड़ते और बिना में चलाए जिल में डाल देते लेकिन जब पूरा भारत इस लॉलट एक का विरोध कर रहा था तो उसी विरोध की श्रंकला को आगे बढ़ाते हुए भारतिय कि अब 20,000 लोग जलिया वाले बाग में में जो मीटिंग है रही थी 10 अप्रिल którą नाइंटीन नाइंटीन तो फ्रेंड्स 13 अप्रिल 19 नाइंटीन में जलिया वाला बाग के मीटिंग है रही थी और उस दिन पूरा देश बैसाखी के त्योहार में इंजॉय कर रहा था उस द जलियावाला बाग है तो उस वक्त पूरा पंजब वैसाखी का त्योहार मना रहा था और हमारे भारतिय लोग इस रॉलट एक्ट का विरोध करने के लिए जलियावाले बाग में 13 अप्राल 1919 को जमा हुए थे और वो बड़े शांती पूर्वक अहिंसा वाले मार्क को अपना क अगर वो अपनी मीटिंगों कर रहे थे और आखिर आये कि क्या रनलीती बनाई जाए उस एक्ट को हटवाने के लिए उस पर चर्चा कर रहे थे बच्चे बूड़े महिलाएं सब उस जलियावाले बाग कि उस मीटिंग में शामिल थे माना जाता है कि उस वक्त चो लोग मी से पेट कर रहे थे चर्चा कर रहे थे रौट़ीट की बारे में तो ये बात उस वक्त पंजाब के जवशनमर से जनरल माइकल डायर्य को पता जब उसको बाद पता चली कि भारतिये लोग इस रॉल अट एक की विरोध में क्या कर रहे हैं मीटिंग कर रहे हैं तो उसको गुस्सा आ गया और उसने सोचा कि यह भारतिये लोग बिटिश गवर्मेंट के अगेंस्ट कोई कॉंस्परेंसी कर रहे हैं मतलब कोई शरयंत्र कर कर रहे हैं बिटिश सरकार के खिलाव और वह लगबक जनरल डायर अपने साथ 150 150 सोलजर्स को लेकर गया 150 सोलजर्स पूरे हतियारों से लैस थे उनके पास डबल कार्टिज राइफल थी वह वहां गए और जलिया वाले बाग को चारों ओर से अंदर से गेर लिया गया अब बाग में उस समय सिर्फ एक ही गेट हुआ करता था जो गेट ज्यादा चौड़ा नहीं था बहुत ही नेरो गेट था उस गेट को भी ब्लॉक कर दिया गया और लगबक डेर सो सैनिकों ने बिना कोई वार्निंग दिये अगर उनको वार्निंग दे जाती कि आप पे किसी भी जो गेट था वो भी cover कर लिया गया और सैनिकों को उसने firing करने के आदेश दे दिये गए जो बिटिश सोल्डर्स थी वो लगातार उन पर फार्निंग करते जा रहे थे और हमारे इतिहास के मताबिक यह भी माला जाता है कि उन सैनिकों ने तब तक फार कि जब तक कि उनकी पूरे जलिया वाले बाग में बुरी तरीके से भागदर मचगए थी और लोग बिटिश गवर्रमेंट ने जब पूरा कर लिया था तो उसके बाद में एक आकड़ा जारी किया कि लगभग 379 कितने 379 जो लोग है भारती वो मारे गई हैं अंग्रेज ने कहा था कि ज्यादा लोग नहीं मरे 379 जो लोग है वो सरफ मारे गई हैं जबकि कंग्रेस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में यह बताया था कि बिटिश गवर्मेंट ने यह गलत आकड़ा बताया है भारती लोग 379 नहीं मारे गई लगवग 1000 भारती जो लोग है वो मारे गई हैं मतलब कि 1000 से उपर जो लोग है वो भारती है मारे गई इस बात को देखते हुए पूरे देश में गुरूत की लहर दोड़ गई और जनल डायर को कुछ खास सजा नहीं दी बस उनको भारत से वापस बिटेन बुला लिया गया बस तो फ्रेंट्स आज हमने समझा कि जलिया वाला हत्या कांड आखिर क्यूं हुआ था